Hello everyone, welcome back again to my official YouTube channel. मैं Karan Arora, founder and CEO iTronic Solutions, आप सभी को स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे vechain की vet क्रिप्टो करेंसी के बारे में। उससे पहले देखेंगे कि बिटकॉइन का भी क्या सिनेरियो है, बिटकॉइन अभी बढ़ेगा या नीचे की तरफ आएगा, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बिटकॉइन के चार्ट को अगर देखेंगे तो बिटकॉइन ने यहाँ पे अपनी स्ट्रॉन्ग जो ट्रेंड लाइन थी, जो यहाँ पे बहुत बार टेस्ट कर चुका था, अब इस ट्रेंड लाइन को उसने यहाँ पे ब्रेक कर दिया था। ब्रेक करने के बाद सेकंड कैंडल ने रीटेस्ट किया, रीटेस्ट में भी जो कैंडल थी वो यहाँ पे नीचे की तरफ नहीं आ पाई और अभी थर्ड कैंडल के ऊपर, ये वाली कैंडल के ऊपर डिपेंड करता है। अगर तो ये कैंडल यहाँ से ऊपर की तरफ क्लोज होती है, अगर ये 51,000 के ऊपर की तरफ क्लोज होती है, ये कैंडल अगर कहीं यहाँ पे क्लोज हो जाती है या 52,000 के ऊपर क्लोज हो जाती है, then जो पॉसिबिलिटी है कि बिटकॉइन यहाँ से ऊपर की तरफ बढ़ेगा, तो बिटकॉइन का यहाँ से अप ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है इन केस अगर ये कैंडल 51 और 52,000 से ऊपर की तरफ क्लोज होती है। इन केस अगर ये क्लोज नहीं होती है then हम यहाँ पे इसको फेक ब्रेकआउट कह सकते हैं और इसका जो प्राइस है वापस नीचे की तरफ जो है वो मूव कर सकता है। उसके बाद जो सपोर्ट हमें यहाँ पे ट्रेंड लाइन के ऊपर मिल रही है वो अराउंड 46,666 के अराउंड यहाँ पे सपोर्ट मिल रही है। तो अब यहाँ पे ये देखना है क्या ये इस ट्रेंड लाइन को ऊपर की तरफ क्लोज कर पाएगा या ये नीचे की तरफ करता है। सो, बहुत सारे फैक्टर्स होंगे, it's all depend upon कि डे कैंडल कहाँ पे क्लोज होती है, उसके अकॉर्डिंग ही बाकी के ऑल्ट्स और बाकी की जितनी क्रिप्टो करेंसीज है वो मूव करेंगी। सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे इसका मूव होने वाला है, क्योंकि अभी अगर हम फोर आवर चार्ट के ऊपर देखें तो अभी बायर्स और सेलर्स बहुत आर कंफ्यूज. तो यहाँ पे साइड वेज के अंदर जा चुका है हमारा बिटकॉइन और अभी यहाँ पे बायर्स और सेलर्स दोनों ही कंफ्यूज हैं कि ये अभी ऊपर की तरफ मूव करे या नीचे की तरफ मूव करे। प्राइस एकदम यहाँ पे स्टेबल हो चुका है। प्राइस जब स्टेबल हो जाता है तो ओल्ड कॉइन्स मूव करना स्टार्ट कर देते हैं। सो, अभी still buyers are confused, sellers are confused, तो उनको नहीं अभी पता चल रहा कि बिटकॉइन अभी बढ़ना चाहिए या नीचे आना चाहिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म की जो प्रोजेक्शन थी वहाँ पे बिटकॉइन को अगर हम डे चार्ट के ऊपर देखें तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बिटकॉइन जो है वो यहाँ पे नीचे की तरफ मूव करता हुआ होना चाहिए। यहाँ पे अराउंड हम यहाँ पे इसको एक्सपेक्ट कर रहे थे। सो अभी स्टिल यहाँ पे यही कंफ्यूजन है कि अभी इसको नीचे की तरफ मूव करना है या ऊपर की तरफ मूव करना है। अगर ऊपर की तरफ मूव करता है तो हम यहाँ पे इसका कप एंड हैंडल पैटर्न जो है वो यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये हम बिटकॉइन से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बिटकॉइन का कप एंड हैंडल पैटर्न बन सकता है। और दूसरा यहाँ पे हमारे पास एक अच्छी खासी बॉटम भी बन सकती है, तो हम इसको बॉटम भी कह सकते हैं। उसके बाद इसको कप एंड हैंडल, उसके बाद हमारा ये अगर यहाँ तक बन गया तो कप एंड हैंडल बन जाएगा, अगर नीचे तक चला गया तो हम यहाँ पे इसको डबल बॉटम बोल सकते हैं। सो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है इनकेस अगर कैंडल 52,000 के ऊपर क्लोज हो जाती है।
अब नेक्स्ट, जैसे कि लास्ट टाइम भी जब मार्केट ने क्रैश किया था, मार्केट क्रैश करने के बाद यहाँ से मार्केट एक बार साइडवेज में आई थी। जैसे अगर आप इस पर्टिकुलर लेवल को देखोगे, ये पर्टिकुलर लेवल को देखोगे तो यहाँ पे एकदम मार्केट ने क्रैश किया था। ये एग्जैक्ट यही लेवल है जहाँ पे मार्केट ने एकदम क्रैश किया है। तो ये जो था हमारे पास, ये सेवन्थ ऑफ सितंबर को मार्केट ने क्रैश किया था। अब मार्केट ने क्रैश किया है यहाँ पे अराउंड थर्ड ऑफ दिसंबर के अराउंड। तो अब यहाँ पे जब यहाँ पे बड़ी कैंडल बनी थी, उसके बाद देखोगे तो प्राइस यहाँ से ऊपर की तरफ मूव करना स्टार्ट हो गया था। तो यहाँ से भी साइडवेज आने के बाद प्राइस ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। उसके बाद सीधा जो अगले तीन दिन की कैंडल थी वो कंटिन्यूसली डाउन कैंडल बनी, नीचे की तरफ कैंडल बनी और प्राइस जो था एकदम यहाँ पे नीचे की तरफ मूव कर सकता है। तो ये सिनेरियो अगर होता है, अगर ये जस्ट एक फेक ब्रेकआउट था और अगर ये सिनेरियो बनता है, then bitcoin जो है वो 44, 42,000 और 40,000 के अराउंड बिटकॉइन आपको देखने को मिल सकता है। सो जस्ट हमें एक कॉन्फर्मेशन चाहिए, एक कॉन्फर्मेशन अगर मिल जाती है तो यहाँ से बिटकॉइन का अपट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा। अगर ये फेक निकला तो यहाँ से वापस बिटकॉइन का प्राइस नीचे की तरफ मूव करेगा और फिर से जितने ऑल्ट्स कॉइन हैं वो भी आपको नीचे की तरफ देखने को मिल सकते हैं। ओके, सो अब बात करेंगे नेक्स्ट, अगर हम क्रिप्टो करेंसी की बात करें that is VeChain. तो vet क्रिप्टो करेंसी की अगर बात करें तो यहाँ पे दो स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइंस यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा। सो, पहली जो ट्रेंड लाइन थी, अगर मैं ये वाली ट्रेंड लाइन हटा दूं, ये वाली ट्रेंड लाइन के अलावा जो उससे पहली ट्रेंड लाइन थी तो ये यहाँ से इसी हिसाब से मूव कर रहा था, लेकिन ये पर्टिकुलर लेवल की ट्रेंड लाइन को यहाँ से इसने ब्रेक किया और ब्रेक करने के बाद जो दूसरी यहाँ पे ट्रेंड लाइन है this one, यहाँ से सपोर्ट लेके अब ये ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि जब तक ये इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है, अगर आपने vechain को होल्ड किया है, जब तक ये इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है then ये बहुत ही सेफ है। जैसे ही ये इस ट्रेंड लाइन को नीचे की तरफ ब्रेक कर देगा then यहाँ से इसका जो डाउन ट्रेंड है वो स्टार्ट हो जाएगा और ये आपको अराउंड देखने को मिल सकता है 0.55 के अराउंड, 0.55 के अराउंड आपको यहाँ पे vechain जो है वो देखने को मिल सकती है। इन केस अगर ये ट्रेंड लाइन जो नीचे वाली ब्लैक ट्रेंड लाइन है इसको ब्रेक कर देता है नीचे की तरफ, और अगर ये ऊपर की तरफ अगर यहाँ से बढ़ा तो यहाँ पे आप इसका टारगेट रख सकते हैं सबसे पहले 0.1, उसके बाद 0.13 डॉलर्स के अराउंड आप इसका टारगेट जो है रख सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे जो इसका पैटर्न एक्सपेक्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पे हमें एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखने को भी मिल रहा है। सो ये पैटर्न हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। So this is clearly a head left shoulder, ये हमारा हेड है और उसके बाद यहाँ पे ये हमारा राइट शोल्डर जो है ये बन के वापस नीचे की तरफ मूव कर सकता है। तो अगर बिटकॉइन स्टेबल रहा और अगर ये ऊपर की तरफ बढ़ा तो यहाँ पे अराउंड हम इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं 0.15722 पे आपका vechain जा सकता है और उसके बाद नीचे की तरफ ये मूव कर सकता है। तो उसके हिसाब से अगर देखेंगे तो यहाँ पे हमारे पास एक क्लियरली हेड एंड शोल्डर जो पैटर्न है वो देखने को मिल रहा है। दूसरा, अगर हेड एंड शोल्डर पैटर्न हम इसको ना भी कंसीडर करें देन स्टिल हम यहाँ पे एक एक्चुअल में डबल टॉप जो है वो कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन it's all depend upon bitcoin also कि बिटकॉइन का आगे वाला मूव क्या हो सकता है। अगर ऐसा नहीं होता है देन यहाँ पे इसका जो प्राइस है वो नीचे की तरफ मूव भी कर सकता है। तो सारी चीज़ें बिटकॉइन के ऊपर डिपेंड करती हैं। अगर स्टेबल रहा तो ये अपना हेड एंड शोल्डर कंप्लीट भी कर लेगा। लेकिन अब इसको आईएनआर के अंदर देखेंगे या बाकी इंडिकेटर्स क्या बोलते हैं, सो मूविंग एवरेज की अगर बात करेंगे सो यहाँ पे अगर हम 50 मूविंग एवरेज और 200 डेज मूविंग एवरेज की बात करें तो स्टिल यहाँ पे हमारे पास जो रेजिस्टेंस बन रही है वो अराउंड यहाँ पे 0.108 के अराउंड और दूसरी रेजिस्टेंस जो है 0.11508 के अराउंड। तो जब तक प्राइस इन दोनों मूविंग एवरेज के ऊपर नहीं आ जाता तब तक यहाँ पे स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड हम नहीं मान सकते। जैसे ही जो प्राइस है इन मूविंग एवरेजेस के ऊपर की तरफ अगर आ जाता है देन यहाँ पे ये और तेज़ी से ऊपर की तरफ बढ़ सकता है। तो यहाँ पे ये जो दो आपकी मूविंग एवरेजेस हैं ये एज अ रेजिस्टेंस का काम करेंगी। यहाँ से ये बढ़ेगा लेकिन बढ़ने के बाद यहाँ से नीचे की तरफ मूव कर सकता है, या इसको भी अगर टच करेगा तो यहाँ से नीचे की तरफ मूव कर सकता है। तो अगर इन दोनों को क्लोज कर देगा ऊपर की तरफ देन यहाँ से इसका अप ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा। तो वो हमें कंफर्मेशन तब मिलेगी जब प्राइस इसकी ऊपर की तरफ जाएगा। आईएनआर के अंदर देखेंगे, जो लोग आईएनआर के अंदर ट्रेडिंग करते हैं उनको किस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर यहाँ पे बाय और सेल करना है। सो आईएनआर के अंदर भी अगर आप क्लियरली देखेंगे तो यहाँ पे हमारे पास एक clearly head and shoulder pattern जो है वो यहाँ पे बन रहा है और ये हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसका पैटर्न। तो यहाँ से इसको मैं थोड़ा ब्लैक कलर में कर देता हूँ और यहाँ पे इसकी विड्थ थोड़ी इंक्रीज कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं this is the left shoulder और ये इसका हेड है और ये हमारा राइट शोल्डर यहाँ पे बन सकता है। तो अगर ये यहाँ पे बनता है तो 11.85 रुपीज़ का टारगेट हम यहाँ पे रख सकते हैं। अगर हम करंट प्राइस के ऊपर बाय करते हैं और प्राइस रेंज को अगर हम यहाँ से सिलेक्ट करें तो अराउंड 81% का प्रॉफिट हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं vechain के ऊपर। लेकिन उसके लिए आपको जो स्टॉप लॉस है वो एग्जैक्ट आपको छः रुपये के नीचे लगा के चलना है। सिक्स रुपीज़ के नीचे एग्जैक्टली आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। अगर सिक्स रुपीज़ के नीचे आता है देन प्राइस आपको फोर पॉइंट थ्री रुपीज़ के अराउंड देखने को मिल सकता है। अब अगर स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे देन हमें लॉस काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। तो सिक्स रुपीज़ के नीचे आप अराउंड फाइव पॉइंट एट के अराउंड या फाइव पॉइंट नाइन के अराउंड अपना स्टॉप लॉस लगा के चलिए। अदरवाइज आपका जो टारगेट है वो हम इलेवन पॉइंट एट फाइव रुपीज़ तक यहाँ पे एक्सपेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले जो टारगेट है दैट इज़ सेवन पॉइंट नाइन का टारगेट। सेवन पॉइंट नाइन के बाद आपको यहाँ पे नाइन रुपीज़ का टारगेट, देन टेन रुपीज़ का टारगेट, टेन के बाद जो नेक्स्ट टारगेट है वो इलेवन पॉइंट एट फाइव रुपीज़ का टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो इन केस अगर यहाँ पे ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न नहीं बनता है देन हम यहाँ पे इसको डबल टॉप पैटर्न एक्सपेक्ट करेंगे। तो अगर डबल टॉप बनता है तब हम पैटर्न को इस तरह से एक्सपेक्ट करेंगे, तब हम फिफ्टीन रुपीज़ का टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो अगर यहाँ से डबल टॉप बनती है देन हम यहाँ पे 136% का प्रॉफिट हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं vechain के थ्रू। तो ये एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है, लेकिन उसके लिए आपको स्टॉप लॉस साथ में लेके चलना है। स्टॉप लॉस मैंने आपको बता दिया एग्जैक्टली 5.9 का आप स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। 5.9 का स्टॉप लॉस अगर लेके चलेंगे तो आपको जो लॉस है वो कम होगा। अगर 5.9 का स्टॉप लॉस लेते हैं, अगर आपको अराउंड 6.4 के ऊपर भी अगर आपको मिल जाता है, यहाँ पे कहीं अराउंड अगर आपको देखने को मिल जाता है, करंट प्राइस से अगर लेके चलें तो आप ये मान के चलो कि स्टॉप लॉस आपका फिफ्टीन सिक्सटीन परसेंट आपको यहाँ पे डाउन की तरफ लेके चलना है, राइट। सो अदरवाइज जो वेट करना चाहते हैं वो 6.4 के लेवल का वेट कर लें। अगर इनकेस दोबारा आपको 6.4 या 6.5 के ऊपर vechain मिलता है तो आप ट्राई कीजिए कि वहाँ पे आप इसको बाय करने की कोशिश कीजिए। और उसके बाद अगर आप स्टॉप लॉस रखते हैं तो अराउंड 5 से 6% का अगर आप लॉस यहाँ से सह सकते हैं तन आप ये रिस्क ले सकते हैं, right. So this is all about VeChain crypto currency की जो भी प्राइस प्रेडिक्शन थी वो मैंने आपके साथ शेयर करी, और इसके भी जो लेवल्स हैं वो भी मैं आपके साथ दोबारा एक बार डिस्कस करूंगा, क्योंकि ये वाला जो लेवल है अगर आप ये सपोर्ट अगर देखेंगे तो ये सपोर्ट की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे बहुत बार टेस्टिंग कर चुका है। टेस्टिंग करने के बाद यहाँ से इसने इसको ब्रेक नहीं किया है, तो जब तक ये लाइन ब्रेक नहीं होती है तब तक हम यहाँ पे बिल्कुल सेफ हैं और इस लाइन से सपोर्ट लेके ये वापस ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। अगर मूव भी करता है, लाइन तक भी जाता है, तब भी 11.85 का हम टारगेट यहाँ पे लेके चल सकते हैं, तब हमारा हेड एंड शोल्डर जो है वो बन सकता है। लाइन ब्रेक कर देगा तो 15 का टारगेट, उसके बाद वापस नीचे का टारगेट यहाँ पे लेके चल सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पे vechain के ऊपर हमें देखने को मिल सकती हैं। सो ये हमने चार्ट आपके साथ शेयर कर दिया, ये सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएंगी। तो अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो आप अभी से ज्वाइन कर लीजिए, या आप किसी और coin या टोकन के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट और ऐसी प्राइस प्रेडिक्शन वीडियो के साथ। Thank you.